आपको यकीन नहीं होगा पानी की कमी के चलते महराश्टर के लातूर जिले में टकराओ को नियंतरत करने के लिए धारा 144 लगाई गई थी इसके अंतरगत पानी के सुरोतों के निकट लोग समुह में नहीं खड़े हो सकते क्या आपको मेरी बात समझ में आई थोड़े समय में वो जगह जहां हम मस्ती से खेला करते थे लड़ाई का मैदान बन जाएंगे जहां शहर के लोग पानी के लिए लड़ाई करेंगे हम इस तथे से कैसे इंकार कर सकते हैं आने वाले समय में राज्य और देश आपस में लड़ाई नहीं करेंगे क्या हमारे पूर्वज जानत कि हमें पानी को खरीदना भी पड़ेगा क्या उन्हें यकीन होता लेकिन आज ये बात सच है इसी तरह से पानी के लिए विश्व युद्ध की संभावना भी है पानी की समस्या चक्रवात या भूकम जैसी प्राकृतिक घटना नहीं है क्या हम इसके लिए जिम्मेदार हैं पेडों की जड़ें नदियां और धाराएं बनाने के लिए पानी को सहेजती है अगर हम पेडों को काट दें तो बारिश का पानी कहा चाएगा समुद्र में जहां वो किसी काम का नहीं रहेगा गोदावरी नदी का जलसरोत सूख चुका है चालीस प्रतिशत कृष्णा नदी उजाड हो चुकी है गंगा नदी कितने समय तक बारामासी रह पाएगी पता नहीं कावेरी के बारे में तो आप सब जानते ही हैं वर्ष 1989 में 22 नदियां प्रदूशित थी लेकिन आज ये संख्या बढ़कर 302 हो चुकी है इस सुची में जीलें और तालाब शामिल नहीं है भारत की आजादी के समय प्रतियक नागरिक के लिए 100 लीटर पानी उपलब्ध था लेकिन आज ये घटकर 30 लीटर हो चुका है पानी के संसाधनों के बिना 83 प्रजातियां लुपत हो चुकी हैं क्या हम ये कह दें कि हमारे गरीब किसान का 84 वा नंबर है अभी तक 2 लाक मुझे क्या फरक पड़ता है अगर खेती ना रहे तो क्या बस यही बात है हमें अपनी बुनियादी जरूरतों के बारे में सोचना होगा जैसे किसी जमाने में हम टमाटर निर्यात करती थे लेकिन आज हम चीन, नेपाल और नेधर लैंड से इसका आयात करते हैं यही हाल गेहू और आलू का है तो कीमतें क्यों नहीं बढ़ेंगी इसी तरह से पानी के कारण भी नई समस्याएं पैदा हो रही हैं अब आपको समझ में आया पानी की समस्या किसी और की समस्या नहीं है युनिसेफ की रिपोर्ट कहती है कि वर्ष 2014 तक 60 करोड बच्चों को पीने के पानी की समस्या का सामना करना पड़ेगा इस स्थिती में उद्योग को अभी के मुकाबल नहीं देंगे तो पानी की समस्या हमारी जिंदगी को नरक बना देगी साफ शब्दों में आपको कैसा महसूस होगा अगर लोग आपको आपका गाउं छोड़ने को कहें लोग अपने गाउं को छोड़कर अलग-अलग देशों में बस रहे हैं इरान, अफगानिस्तान, पा पैदा हो जाएंगी, आपात स्तर पर शहर जरूरतों को पूरा नहीं कर पाएंगे, हम कहां जाएं, क्या हमारे आसू सूखी नदियों को भर सकते हैं, अब हम क्या कर सकते हैं, एक ही तरीका है और वह है व्रिक्षा रोपन, बड़ी नदियों के दोनों किनारों पर एक किलो मिटर दूर तक पेड़ लगाएं, ऐसा करने का अधिकार केवल सरकार के पास होता है, आइए सांथ मिलकर इस समस्या के बारे में सभी को बताएं, ताकि सरकार इसके लिए कोई कदम उठाएं, हमारी नदियां जो हमारी जीवन रिखा है, उनको जिरनो धार के सांथ, आइए अपना भविश सुरक्षित करें, मत भूलें, हमारे पूरवज किसान थे, और गीली मिटी हमें कितनी पसंद थी, अगर हमने इस समस्या का समाधान नहीं निकाला, तो हमें अपनी मातर भूमी से रिफ्यूजियों की तरह जाना पड़ सकता है, हमारे आनी वाली पीढ़ी हम में माफ नहीं करेगी, सोचने का समय चला गया, बिना सुरक्षित पीने के पानी के हर 21 सेकंड में एक बच्चा मर रहा है, क्या पानी बहुत तेजी से कम हो रही है, नहीं